हेलो स्टुनेंट्स कैसे हैं आप सभी मैं शुबंपुरोहित आपका जगरफी एजुकेटर स्वागत करता हूँ आपके फेवरेट यूट्यूब चैनल मैगनेट ब्रिंस पर मैगनेट ब्रिंस जो की फेमस है पूरे इंडिया में क्वालिटी कंटेंट सिस्टेमेटिकली प्रोवाइट करने के लिए जहां पर आपको किंडल गाडन से लेकर क्लास ट्वल तक की सभी कक्षाय मिलती हैं बुख को पड़ रहे हैं इस बुख का जो सेकेंड चैप्टर है नाम कैया है चैप्टर का प्रतवी की उत्पत्ति एवं विकास इस चैप्टर को हम लोगों ने पढ़ना स्टार्ट किया था इस चैप्टर में हम लोगों अभी तक जो है प्रत्वी की उत्पत्ती से संबंदित आरंबिक विचारधाराओं के बारे में पढ़ा जिसमें हम लोगों ने बहुत अच्छे से बिग बैंग थियोरी को हुगा देखिए आप लोगों ने चैप्टर का जो नाम है उससे हम लोगों ने स्टार्ट किया था कि प्रत्वी की उत्पत्ति विकास लेकिन बाद में आपनों को बताया था कि विज्ञानिकों ने या भूगल वित्ताओं ने यह जानने के को उशिश की कि आखिर ब्रहमा और वीरान ग्रहती प्रारम में मतलब आज जो प्रत्वी का स्वरू हमें दिखाई दे रहा है वैसा स्वरू पहले नहीं था पहले हमारी जो प्रत्वी थी वो पूरा एक चट्टानी ग्रहती और गर्म इसका जो तापमान जो था वो बहुत ज्यादा था और एक वीरान ग् होती थी जिसका वायू मंडल का था विरल था जो हाइडोजन वाहं हीलियम गैसे से अ Should गैसे बहन रोख टेश्चे नहीं दिखाई देती थी वह यहाज की बदोच लग्लान Aus रहना उससे बहुत जो था अलग वायू मंडल पहले दिखाई देता था अता कुछ ऐसी घटनाएं और क्रियाएं अभश हुई होगी जिसके कार चटानी वीरान और गर्म प्रत्वी ऐसे सुन्दर ग्रह में परिवर्तित हो गई तो ऐसी बहुत सी घटनाएं जरूर होई होग लेकिन क्या प्रत्वी ऐसी ही रहने वाली है नहीं ऐसी नहीं रहेगी कुछ समय बाद प्रत्वी की एक आयू रहती है और वो जो आयू है वो कंप्लीट हो जाएगी और यह जो है हमें विस्पोर्ट बाद में देखने को मिलेगा खिलाल आप यहां तक इस प्रोसेस तक जो थिया आप दो बहुत अच्छे से समझ सकतें इन लेज़ के बारे में जो हम इंसी पर पाई जाती है जिसको आपगा बोलते हैं घुप इससे बोला जाता है क्रोड क्या बोला जाता है क्रोड या इंग्रिश में बोलेंगे कोई उम्मिद करता हूं आप लोग यह बात बहुत अच्छे में दिखाई देता है कि भाई उसका घ्ञनत्व जो है वो कम है मतलब करिंगे बहुत दूर दूर पाई जा रहे हैं कहां पर वायू मंजल में LANE मैं जैसे जैसे संदि यह करोड के तरह हैं तो कढई जो घ्ञारत है यह प्रत्ज़ों में जो अंदरोनी राहत जारत इस परत के अलग विशेष्टा है और अंदर जो कोर एरिया हमें दिखाई दे रहा है इसकी एक अलग विशेष्टा है तो हर एक सता है कि अपनी एक अलग क्या होती है विशेष्टा होती है तो यह हम लोगों ने समझा कि प्रतवी जो है हमें पता है कि परतदार यह परतों की बनी होई है और कैसी पड़ते दिखाई देती हैं उनका नाम के हैं मैंने आप लोगो बहुत अच्छे से बता दिया जब हम स्थल मंडल पढ़ेंगे ना तो उसमें यह बाते हैं आप लोगो और अच्छे से अच्छे लिए आप हमारे सोचल मेडिया चैनल्स को भी फॉलो कर सकते हैं जिन सोचल मीडिया चैनल्स पर हम प्लब्द हैं वह यूट्यूब फेस्बॉक इंस्टाग्रम ट्विटर और टेलीग्राम वाट्सैप चैनल आप लोगो करना क्या है इन सभी चैनल्स को सब्स्राइ मैं थैंक्यू थैंक्यू सो मच